शिव जी की महिमा होती है अपरंपार, जो सभी भक्तों का करती है बेड़ा पार। चलो आओ जुड़ बैठे शिव जी के चरणों में, मिलकर बांट ले हम भोले का ये प्यार। आप सभी को सावन मास शिवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएं। दोस्तों, आज मैं आपको बताती हूँ सावन शिवरात्रि कब से लेकर कब तक रहने वाली है, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा, निशिता काल का मुहूर्त क्या रहने वाला है और मासिक शिवरात्रि की जो चार पहर की पूजा है वो आपको किस किस समय करनी है और व्रत खोलने का शुभ समय क्या रहेगा। इसके साथ ही मैं आपको बताऊंगी कि मासिक शिवरात्रि की पूजा करते समय किन किन सामग्रियों की आवश्यकता आपको पड़ने वाली है। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जय भोलेनाथ लिखने के साथ साथ मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो सबसे पहले जानते हैं कि मासिक शिवरात्रि का व्रत आपको किस दिन रखना है। हर महीने की चतुर्दशी तिथि को मासिक शिवरात्रि का व्रत रखा जाता है और इस बार सावन महीने की जो मासिक शिवरात्रि है उसका व्रत रखा जाएगा 6 अगस्त शुक्रवार के दिन। जानते हैं कि चतुर्दशी तिथि कब से लेकर कब तक रहने वाली है। तो 6 अगस्त की शाम छह बजकर अट्ठाईस मिनट से चतुर्दशी तिथि प्रारंभ हो रही है, जो कि समाप्त होगी 7 अगस्त की शाम सात बजकर ग्यारह मिनट पर। निशीता काल का मुहूर्त रहने वाला है 6 अगस्त की रात बारह बजकर छह मिनट से लेकर रात बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक। कहते हैं कि मासिक शिवरात्रि के दिन पूजा करने के लिए ये मुहूर्त सबसे उत्तम रहता है। जो लोग मासिक शिवरात्रि के दिन चारों पहरों की पूजा नहीं कर पाते हो उन्हें निशिता काल के समय पूजा करनी चाहिए। भगवान शिव के जो भी भक्त मासिक शिवरात्रि की पूजा करते हैं वे चार पहर की पूजा के बारे में अच्छी तरह से जानते हैं। तो आज मैं आपको बता देती हूँ कि मासिक शिवरात्रि की जो पूजा सावन के महीने में आपको करनी है उसका मुहूर्त क्या क्या रहने वाला है। पहला पहर प्रारंभ हो रहा है 6 अगस्त की शाम सात बजकर आठ मिनट से लेकर रात नौ बजकर अड़तालीस मिनट तक। दूसरा पहर प्रारंभ हो रहा है रात नौ बजकर अड़तालीस मिनट से लेकर रात बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक। और तीसरा पहर प्रारंभ हो रहा है देर रात बारह बजकर सत्ताईस मिनट से लेकर तड़के सुबह तीन बजकर छह मिनट तक। इसके साथ ही जो चौथा पहर पूजा का प्रारंभ होगा वो प्रारंभ होगा 7 अगस्त की सुबह तीन बजकर छह मिनट से लेकर सुबह पांच बजकर छियालीस मिनट तक। शिवरात्रि का व्रत अगले दिन खोला जाता है, तो अगले दिन यानी कि 7 अगस्त को सुबह पाँच बजकर छियालीस मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर सैंतालीस मिनट तक का समय आपके व्रत खोलने के लिए शुभ समय है। सावन का महीना भगवान शिव को बहुत प्रिय होता है और कहते हैं कि जो भी भक्त सावन के महीने में भगवान शिव की पूजा ना कर पाते हों, उन्हें जल नहीं चढ़ा पाते हों या भांग धतूरा बेलपत्र अर्पित नहीं करते हों, तो उन्हें मासिक शिवरात्रि वाले दिन भगवान शिव की पूजा विधिवत तरीके से करनी चाहिए। संभव हो तो उपवास भी रखना चाहिए, नहीं तो आप केवल पूजन सामग्री अर्पित करके भी भगवान शिव की कृपा प्राप्त कर सकते हैं। वैसे तो भगवान शिव को मनाना बहुत ही आसान है।
कहते हैं कि अगर आप मन में भी भगवान शिव की पूजा कर लें, उनका ध्यान कर लें और अपने पवित्र विचारों को उनके चरणों में अर्पित कर दें तो भगवान शिव तो उससे भी प्रसन्न हो जाते हैं। इसीलिए उन्हें भक्त भोलेनाथ कहते हैं। लेकिन अगर आप भगवान शिव को सामग्री अर्पित करना चाहते हैं तो मासिक शिवरात्रि के दिन आपको क्या-क्या चाहिए वो मैं आपको बता देती हूँ। आपको चाहिए भांग, धतूरा, बेलपत्र। ये सामग्री भगवान शिव को बहुत प्रिय है। कहते हैं कि मासिक शिवरात्रि के साथ साथ अगर आप प्रदोष व्रत भी करते हैं तो उसमें भी आपको ये सामग्री भगवान शिव को अर्पित करनी चाहिए। आपको चाहिए गंगा जल, सफेद चंदन। ध्यान रखना है कि कुमकुम भगवान शिव को अर्पित नहीं किया जाता है। तुलसी के पत्ते आपको भगवान शिव को कभी अर्पित नहीं करने चाहिए। आप चाहें तो मासिक शिवरात्रि के दिन अबीर गुलाल भी भगवान शिव को अर्पित कर सकते हैं। शिवलिंग पर चढ़ाने के लिए आपको बेलपत्र चाहिए, जिनका ध्यान आपको रखना है कि टूटे फूटे, कटे या गंदे बेलपत्र नहीं चढ़ाए जाते हैं। शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाने का एक तरीका ये भी होता है कि आपको चिकनी साइड से भगवान शिवलिंग के ऊपर बेलपत्र चढ़ाने चाहिए। इसके साथ ही कभी भी तांबे के लोटे से आपको दूध या पंचामृत, दही, घी कभी भी नहीं चढ़ाना चाहिए। आप जल तो भगवान शिव को तांबे के लोटे से चढ़ा सकते हैं, लेकिन बाकी चीजें आपको किसी भी मिश्रित धातु के लोटे से या फिर स्टील के लोटे से आप चढ़ा सकते हैं। शिवरात्रि के दिन पूजा तो सभी लोग करते हैं, लेकिन बहुत ही कम लोग जानते हैं कि भगवान शिव की पूजा करने के कुछ बहुत अनिवार्य नियम होते हैं जिनका पालन आपको जरूर करना चाहिए। जैसे कि शिवलिंग की परिक्रमा हमेशा आधी ही की जाती है। परिक्रमा करते समय आपको एक विशेष मंत्र का जाप करना होता है। इस मंत्र का जाप और पूजा विधि मैं आपको अपनी अगली वीडियो में बताऊंगी। इसके साथ ही दोस्तों आपको कुछ और बातें हैं जिनका ध्यान रखना होता है, जैसे कि जो सुहागिन महिलाएं हैं उन्हें मासिक शिवरात्रि के दिन देवी पार्वती के सिर से गंगा जल या फिर जल नहीं चढ़ाना चाहिए। आप उनके चरणों में अर्पित कर सकते हैं। शिवलिंग का अभिषेक गंगाजल, पंचामृत, घी, दूध, शहद के साथ साथ गन्ने के रस से भी किया जाता है। फलों का रस भी अर्पित किया जाता है। इसके अलावा शिवलिंग पर साबुत चावल भी चढ़ाए जाते हैं, गेहूं भी उन्हें अर्पित किए जाते हैं, दूर्वा भी अर्पित की जाती है। इसके साथ साथ भांग, धतूरा और आक के फूल भी शिवलिंग पर चढ़ाए जाते हैं। तो आपके पास जो भी सामग्री उपलब्ध हो आप वो सामग्री शिवलिंग पर अर्पित कर सकते हैं। मासिक शिवरात्रि के दिन पूजा करते समय कुछ ऐसी गलतियां हैं जो कि अक्सर लोग कर जाते हैं, तो वो गलतियां कौन-कौन सी हैं, कौन-कौन से ऐसे नियम हैं जो कि शिवलिंग की परिक्रमा करते समय आपको ध्यान में रखने चाहिए कि परिक्रमा आधी ही क्यों की जाती है। इसके साथ ही आप अगर भगवान शिव को जल अर्पित कर रहे हैं या फिर परिक्रमा कर रहे हैं तो आपको किन विशेष मंत्रों का जाप करना चाहिए, इन सब के बारे में मैं आपको अपनी अगली वीडियो में बताऊंगी। और अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।